अब बात करते हैं बच्चों पोषक स्तर की। हमने अभी इस खाद्य श्रृंखला में देखा कि सूर्य से हरे पौधे, हरे पौधे से टिड्डा, टिड्डे से मेढक, मेढक से सांप और सांप से बाज और बाज से अपघटक, इस तरह से क्रमशः जो जीव थे वो आपस में जुड़े हुए थे, यानी एक जीव दूसरे जीव का पोषण कर रहा है। तो जब यह क्रमिक पोषण जो होता है वह बना रहता है तो इसको हम पोषक स्तर कहते हैं। यानी किसी भी प्राकृतिक वास में या पर्यावरण में जो पोषक स्तर हैं वो कौन होते हैं? उत्पादक, उपभोक्ता। उपभोक्ता के भी चार प्रकार जो हम जान चुके हैं। प्राथमिक उपभोक्ता जिसे हम शाकाहारी जीव कहते हैं, द्वितीयक उपभोक्ता जो कि मांसाहारी होते हैं, तृतीयक उपभोक्ता ये भी मांसाहारी होते हैं और चतुर्थ उपभोक्ता जो कि उच्च मांसाहारी जीव होते हैं और लास्ट में है अपघटक। तो ये क्रमशः पोषक स्तर कहलाते हैं क्योंकि ये क्रमशः एक स्तर के जीवों को पोषण प्रदान करते हैं, यानी एक स्तर के जीव दूसरे स्तर के जीव को पोषण प्रदान करते हैं। आपसे यह प्रश्न पूछा जाता है कि पोषक स्तर किसे कहते हैं, पोषक स्तर के उदाहरण लिखिए। बच्चों, किसी एक खाद्य श्रृंखला का जीव क्या वहां पाए जाने वाले अन्य खाद्य श्रृंखला का भी सदस्य हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। क्या एक ही खाद्य श्रृंखला किसी भी प्राकृतिक आवास में पाई जाती है? नहीं। एक ही प्राकृतिक आवास में अनेक प्रकार की खाद्य श्रृंखलाएं पाई जाती हैं। अनेक प्रकार की खाद्य श्रृंखलाएं आपस में कहीं ना कहीं जुड़ी हुई होती हैं और जुड़कर एक जाल के समान संरचना का निर्माण कर लेती हैं और इसे ही हम खाद्य जाल कहते हैं। यानी इस बात को हम ऐसे भी कह सकते हैं कि किसी भी प्राकृतिक वास में पाया जाने वाला एक जीव वहां पाए जाने वाले बहुत सारी खाद्य श्रृंखलाओं का हिस्सा हो सकता है। इसीलिए वहां पाई जाने वाली जितनी भी खाद्य श्रृंखलाएं हैं वो आपस में मिलकर एक जाल के समान संरचना का निर्माण कर लेती है और इस संरचना को हम खाद्य जाल कहते हैं। आप सभी ने मछली पकड़ने वाला जाल तो देखा ही होगा। उस जाल को देखकर आप समझ पाते होंगे कि वो जो जाल है उसमें जो धागे हैं वो एक दूसरे से बिल्कुल गुथे हुए होते हैं। ठीक ऐसे ही प्राकृतिक वास में विभिन्न आहार श्रृंखलाएं आपस में जुड़कर एक जाल के समान संरचना का निर्माण करती हैं। तो बच्चों आइए उदाहरण से समझते हैं कि खाद्य जाल क्या है। खाद्य श्रृंखला से संबंधित बहुत सारे प्रश्न आप लोगों से पूछे जाते हैं, जैसे किसी भी खाद्य श्रृंखला में से यदि उत्पादक को हटा दिया जाए तो क्या होगा? आप सोचिए कि पूरे पर्यावरण में से उत्पादक यानी पेड़ पौधे को हटा दिया जाए तो क्या शाकाहारी जीवों को भोजन प्राप्त हो पाएगा? शाकाहारी जीवों को भोजन नहीं मिलेगा तो मांसाहारी जीवों को भी भोजन नहीं मिल पाएगा। यानी कहीं ना कहीं उत्पादक को हटा दिए जाने पर हमारा जो पर्यावरण है या प्राकृतिक वास है वो पूरी तरीके से असंतुलित हो जाएगा। यानी जो खाद्य श्रृंखला का जो एक क्रम चला आ रहा था वह क्रम क्या हो जाता है, पूरी तरीके से बिगड़ जाता है।
इसी तरह से एक दूसरा प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि पर्यावरण में अपघटक की क्या भूमिका है और यदि इस अपघटक को हटा दिया जाए तो क्या होगा। अपघटक की भूमिका तो हम जान ही चुके हैं कि ये सफाई मित्र हैं और मृत पौधे एवं जंतुओं के शरीर को सड़ाते और गलाते हैं और वहीं से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। यदि इस अपघटक को पर्यावरण से हटा दिया जाए तो सोचिए कि मृत पेड़ पौधे और जीव जंतुओं के जो शरीर हैं वो हमारे पर्यावरण में यहाँ वहाँ पड़े हुए दिखाई देंगे। यानी मृत शरीर सड़ेगा नहीं और मृत शरीर सड़ेगा नहीं तो उसकी संख्या दिन ब दिन क्या होती चली जाएगी, बढ़ती चली जाएगी। यानी कहीं ना कहीं पुनः हमारा वातावरण क्या हो जाएगा, असंतुलित हो जाएगा। इसी प्रकार से एक प्रश्न आपसे और पूछा जाता है कि किसी भी खाद्य श्रृंखला या किसी भी पर्यावरण से अगर शाकाहारी जीवों को हटा दिया जाए तो क्या होगा। शाकाहारी जीव जो कि सीधे पौधों को भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं, जैसे कि आप जानते हैं गाय, अगर इन जीवों को हटा दिया जाए तो पौधे के द्वारा बनाए गए भोजन को ग्रहण करने वाला जीव ही इस पर्यावरण में नहीं होगा और इनकी अनुपस्थिति के कारण आगे के उपभोक्ता, जिसे कि हम द्वितीयक, तृतीयक और चतुर्थ उपभोक्ता में बांटते हैं, उनको भी भोजन की प्राप्ति नहीं होगी और पुनः एक बार फिर पर्यावरण जो है वो क्या हो जाएगा, पूरी तरीके से अव्यवस्थित हो जाएगा। इस तरह के प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। बहुत सारी खाद्य श्रृंखलाएं आपस में जुड़कर एक जाल के समान संरचना का निर्माण करती हैं, जिसे हम खाद्य जाल कहते हैं। हमारे चारों ओर जितने भी प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं उसमें से एक जीव बहुत सारी खाद्य श्रृंखलाओं में शामिल हो सकता है। यानी एक प्राकृतिक आवास में बहुत सारी खाद्य श्रृंखलाएं हो सकती हैं और वह एक जीव बहुत सारी खाद्य श्रृंखला का हिस्सा हो सकता है, जिसके कारण एक जाल के समान उलझी हुई संरचना का निर्माण होता है, जिसे हम खाद्य जाल कहते हैं। इस खाद्य जाल को एक उदाहरण से हम समझते हैं। देखिए, आपके सामने एक उदाहरण है जिसमें आपको एक जाल के समान संरचना दिखाई दे रही है। इस खाद्य जाल में उत्पादक यानी पेड़ पौधे जो होते हैं वो भोज्य पदार्थों का निर्माण कर रहे हैं। उत्पादक, इनमें क्लोरोफिल पाया जा रहा है। सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में ये सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं और भोज्य पदार्थों का निर्माण करते हैं। इसलिए ये उत्पादक हैं। चूंकि ये भोज्य पदार्थों का निर्माण स्वयं कर रहे हैं इसलिए उत्पादक हैं। इन उत्पादकों को खाया खरगोश ने। खरगोश जो कि पौधों को डायरेक्ट भोजन के रूप में ग्रहण कर रहा है, इसलिए ये क्या हो गया, शाकाहारी जीव है और प्राथमिक उपभोक्ता है। इस खरगोश को खाया बाज ने। बाज जो है वो द्वितीयक उपभोक्ता है और वह एक मांसाहारी जीव है। तो आप देख रहे हैं ऊर्जा का जो प्रवाह है वो इस खाद्य श्रृंखला में उत्पादक, उत्पादक से होकर खरगोश और खरगोश से होकर के बाज।
में प्रवाहित हो रहा है। अब एक दूसरी खाद्य श्रृंखला देखते हैं। इस दूसरी खाद्य श्रृंखला में आप देखिए, उत्पादक उत्पादक को खाया टिड्डे ने। टिड्डा भी शाकाहारी जीव है। क्यों? क्योंकि यह पौधों को सीधे भोजन के रूप में ग्रहण कर रहा है। यह प्राथमिक उपभोक्ता का एक उदाहरण है। अब इस टिड्डे को खाया कीट ने। कीट जो है वो द्वितीयक उपभोक्ता का उदाहरण हुआ और मांसाहारी जीव का उदाहरण है। इस कीट को खा लिया मेढक ने। अब इस मेढक को खा लिया सांप ने। अब जो सांप है उसको खा लिया बाज ने। तो यहाँ उत्पादक से लेकर के टिड्डा, कीट, मेढक, सांप और बाज जो है वो एक खाद्य श्रृंखला को बता रहे हैं। इसी में आपको एक दूसरी खाद्य श्रृंखला और दिखाई दे रही है। उत्पादक उत्पादक को खाया चूहों ने। चूहे यहाँ प्राथमिक उपभोक्ता हैं और शाकाहारी हैं। इन चूहों को खाया सीधे बाज ने। अब एक चौथी खाद्य श्रृंखला आपको दिखाई दे रही है, उत्पादक यानी पेड़ पौधे। पेड़ पौधों को किसने खाया? चिड़िया ने। चिड़िया जो विभिन्न प्रकार के बीजों को खाती है, उस चिड़िया ने, और इस चिड़िया को खा लिया बाज ने। एक पांचवें प्रकार की खाद्य श्रृंखला देखते हैं, उत्पादक। उत्पादक को खाया चूहे ने, चूहे को खा लिया सांप ने और सांप को खा लिया बाज ने। तो यहाँ आप देख पा रहे हैं कि उत्पादक एक ही है और इस उत्पादक पर निर्भर रहने वाले शाकाहारी जीव बहुत सारे हैं, जो कि आपको इस चित्र में दिखाई दे रहे हैं। खरगोश, चूहा, चिड़िया और टिड्डे, ये सभी प्राथमिक उपभोक्ता हैं और शाकाहारी जीव हैं। इन शाकाहारी जीवों को खाने वाले द्वितीयक उपभोक्ता किसी एक खाद्य श्रृंखला में बाज है तो किसी एक खाद्य श्रृंखला में सांप है और अन्य खाद्य श्रृंखला में कीट और मेढक है। तो आप यहाँ ये देख पा रहे हैं कि यहाँ पर बहुत सारी खाद्य श्रृंखलाएं हैं और ये बहुत सारी खाद्य श्रृंखलाएं आपस में जुड़ी हुई हैं। यानी एक खाद्य श्रृंखला का जो एक जीव है वह अन्य खाद्य श्रृंखला से संबंधित है और इस कारण यहाँ पर एक जाल के समान संरचना का निर्माण हुआ है और इस जाल रूपी संरचना को ही हम खाद्य जाल कहते हैं। तो हम कह सकते हैं कि खाद्य जाल क्या है? बहुत सारी आहार श्रृंखलाओं के आपस में जुड़ने से जब एक जाल के समान संरचना का निर्माण होता है तो उसे हम खाद्य जाल कहते हैं। आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि खाद्य जाल किसे कहते हैं, एक उदाहरण देकर समझाइए। ये तो था बच्चों कि हमारे प्राकृतिक वास में किस प्रकार से एक जीव दूसरे जीव से संबंधित है। चलिए आइए अब हम यह भी जानने का प्रयास करते हैं कि हमारे ही प्राकृतिक वास या पर्यावरण में जो जीव और निर्जीव चीज़ें हैं, यानी जैविक घटक और अजैविक घटक हैं, ये आपस में किस प्रकार से संबंधित हैं। इस बात को समझने के लिए हम एक उदाहरण लेते हैं।
आप यहाँ देख पा रहे हैं, आपके सामने यहाँ पर एक चक्र दिखाई दे रहा है। इस चक्र को की शुरुआत कहाँ से हो रही है? सूर्य से। हम सभी जानते हैं सूर्य जो है वो ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है। सूर्य से मिलने वाली ऊर्जा को कौन ग्रहण कर रहा है? तो आप यहाँ देख पा रहे हैं सूर्य से मिलने वाली ऊर्जा को ग्रहण कर पा रहे हैं घास, और क्लोरोफिल की सहायता से सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कर भोज्य पदार्थों का निर्माण कर रहे हैं। अब इस घास को किसने खा लिया? गाय ने। इस गाय जैविक कारक का एक उदाहरण है। अब गाय जो है वह गोबर के रूप में अपशिष्ट पदार्थ देती है, या गोबर किसका उदाहरण हो गया? अजैविक घटक का। अब इस गोबर का उपयोग कौन कर रहा है? मनुष्य। इस गोबर का उपयोग हम बहुत सारे चीज़ों के लिए करते हैं, अपने घरों की लिपाई करने के लिए, पुताई करने के लिए, तो उपले या छेना बनाने के लिए, और जिसे जलाकर हम ऊर्जा प्राप्त करते हैं। वहीं आजकल गोबर के बहुत सारी चीज़ों को बनाने में उपयोग किया जाने लगा है। तो अब ये छेना, उपले या लिपाई पुताई ये सब क्या है? ये सब अजैविक कारक हैं। अब यहाँ जब ये गोबर जो है क्या होता है, सड़ता है या विघटित होता है सूक्ष्म जीवों के कारण, तो ये गोबर में उपस्थित जो पोषक तत्व होते हैं ये पुनः मिट्टी को प्राप्त हो जाते हैं। तो आपने देखा कि किस प्रकार सूर्य, सूर्य से घास, घास से गाय, गाय से गोबर और गोबर से मिट्टी तक पुनः ये जो पोषक पदार्थ है ये पुनः मिट्टी में पहुंच रहे हैं। यानी इस चक्र में आप ये देख रहे हैं कि ऊर्जा का जो प्रवाह है वो सूर्य से प्रारंभ होता है। सूर्य क्या है? अजैविक घटक। और सूर्य से प्रारंभ होकर वो कहाँ पहुंच रहा है? घास, जो कि जैविक घटक है। घास से वो कहाँ पहुंच पा रहा है? गाय, जो कि एक जैविक घटक का उदाहरण है। और गाय का जो अपशिष्ट पदार्थ यानी गोबर है वह है अजैविक घटक। ये अजैविक घटक किसके द्वारा उपयोग में लाया जा रहा है? मनुष्य के द्वारा विभिन्न क्रियाकलापों को करने के लिए। अब ये जो गोबर है वो सड़ रहा है और सड़कर पुनः मिट्टी में क्या हो जा रहा है? मिल जा रहा है। यानी इस गोबर में उपस्थित जिस पोषक पदार्थ थे ये पोषक पदार्थ पुनः मिट्टी में मिल जा रहे हैं। यानी यहाँ पर ऊर्जा का जो चक्र है वह एक श्रृंखला के रूप में ना होकर के एक चक्र के रूप में है, इसलिए इसे हम क्या कहेंगे? पोषक चक्र। इस उदाहरण में हम यह स्पष्ट रूप से देख पा रहे हैं कि किस प्रकार जैविक और अजैविक कारक एक दूसरे से संबंधित हैं। यहाँ पर जो पोषक पदार्थ हैं उनका चक्रण सूर्य से प्रारंभ होकर क्रमशः होते हुए वापस मिट्टी तक पहुंच रहा है। चूंकि यहाँ पर एक चक्र का निर्माण हो रहा है इसलिए इस चक्र को हम पोषक चक्र कहते हैं। इस बात को हम भली-भांति पहले भी समझ चुके थे कि हमारे पर्यावरण में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के जो अजैविक कारक हैं वे जब जैविक कारक में प्रवेश करते हैं तो वे कार्बनिक पदार्थों का निर्माण करते हैं। और ये जो कार्बनिक पदार्थ हैं, ये मृत शरीर के सड़ने पर सरल कार्बनिक पदार्थ में बदल जाते हैं और इस प्रकार से उस पदार्थ का चक्रण चलता रहता है। हमने अभी तक यह जाना कि जीव एक ही प्राकृतिक आवास में रहते हैं, वहीं अपनी भोजन की व्यवस्था करते हैं, प्रजनन कर अपने बच्चों को जन्म देते हैं और उसी प्राकृतिक आवास में वो मृत्यु को प्राप्त होते हैं। लेकिन वहीं हमारे आसपास बहुत सारे पशु पक्षी हैं जो भोजन और प्रजनन के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान जाते हैं और कुछ समय के पश्चात वापस चले आते हैं। यानी उनका पूरा जो जीवन काल होता है वह बहुत सारे प्राकृतिक आवास पर निर्भर करता है। तो ऐसे पक्षी जो बहुत दूर दूर तक भोजन, प्रजनन और प्रतिकूल परिस्थितियों के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान जाते हैं, उसे हम प्रवासी पक्षी कहते हैं। इस तरह के प्रवासी पक्षी आपने देखे होंगे। हमारे भारत देश में साइबेरियन के क्रेन यानी सारस, ये पक्षी जो है वो अक्सर आते हैं। वहीं कॉमन टील जिसे कि हम यूरेशियन टील कहते हैं, ये पक्षी भी हमें हमारे भारत में दिखाई देते हैं। लेकिन इन पक्षियों के दिखाई देने का एक विशेष समय होता है। ये पक्षी हमेशा हमारे भारत देश में रहते नहीं हैं, ये दूसरे देशों में रहते हैं और दूसरे देशों से ये उड़कर इतनी दूरी की यात्रा करके भारत देश आते हैं और यहाँ पर कुछ समय रहकर पुनः अपने मूल आवास में चले जाते हैं। तो बच्चों, प्रवास का मतलब क्या हुआ? यानी प्रवास का अर्थ हुआ यात्रा करना। यानी ऐसे पक्षी जो बहुत लंबी यात्राएं करते हैं, उड़ते हैं और उड़कर एक स्थान से दूसरे स्थान जाते हैं, उसे हम प्रवासी पक्षी कहते हैं। और यह प्रवास वो क्यों करते हैं? तो प्रवास वो इसलिए करते हैं क्योंकि उन्हें वहाँ भोजन की उपलब्धता आसानी से मिल सके। दूसरा, वो जिस प्रवास में रह रहे थे उस प्रवास में जब प्रतिकूल परिस्थितियाँ आती हैं तो उस प्रतिकूल परिस्थितियों से निकलकर वह अनुकूल परिस्थितियों में जाते हैं। और तीसरा, वह प्रजनन कर अपने समान संतानों को जन्म दे पाते हैं। ये तीन मूलभूत कारण हैं जिनके कारण कोई भी जो पक्षी हैं वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं या प्रवास करते हैं। चलिए अब बात करते हैं भारत में आने वाले प्रवासी पक्षियों की। इसमें है पहला साइबेरियन क्रेन, जिसे हम सारस कहते हैं। ये जो सारस है ये भारत में आते हैं और ये दुनिया में सबसे बड़ा ऐसा पक्षी है जो उड़ता है और बहुत दूर तक उड़कर लंबी यात्रा तय करके भारत तक पहुंचता है। ये सर्दियों में भारत में दिखाई देते हैं। ये प्रवासी पक्षी अधिकतर सितंबर और अक्टूबर में भारत पहुंचते हैं। मार्च और अप्रैल के एंड में ये भारत से वापस अपने देशों में चले जाते हैं।
दूसरा पक्षी है ग्रेटर फ्लेमिंगो, जिसे राजहंस भी कहा जाता है। ये जो राजहंस पक्षी हैं, ये अफ्रीका, यूरोप और भारत देशों में पाए जाते हैं। साथ ही इन राजहंस पक्षियों को गर्मी में रहना बहुत पसंद है, यानी ये गर्मी प्राप्त करने के लिए हमारे देश में आते हैं। जब इनके देश में गर, सर्दी बढ़ जाती है तो इन्हें गर्मी की आवश्यकता होती है, तो गर्मी लेने के लिए ये उतने दूर से भारत पहुंचते हैं। तीसरा पक्षी जो है वो है कॉमन टील, जिसे हम यूरेशियन टील भी कहते हैं। ये एक बदक प्रजाति है। बदक आपने देखा ही है। ये जो बदक हैं ये सर्दियों में यूरेशिया से दक्षिण भारत की ओर आते हैं और यहाँ अनुकूल परिस्थिति होते तक रहते हैं। जैसे ही परिस्थितियाँ इनके मूल आवास में प्रतिकूल ना होकर अनुकूल हो जाती है तो ये वापस पुनः अपने मूल आवास में लौट जाते हैं। चौथा है एशियाई कोयल। कोयल ये कोयल प्रजाति की का एक पक्षी है जो सिंगापुर से भारत के पौंडीचेरी में आते हैं और ये गर्मी में एशिया से भारत की तरफ पहुंचते हैं। अब बात करते हैं ये जो प्रवासी पक्षी हैं इनका क्या महत्व है। ये जो पक्षी एक स्थान से दूसरे स्थान इतने दूर तक आते और जाते हैं, तो क्या इन पक्षियों का वहाँ के प्राकृतिक आवास पर कोई प्रभाव पड़ता है? ये जो प्राकृतिक आवास हैं इन जीवों के कारण बदल रहे होते हैं, यानी एक जीव जो है वो अलग-अलग प्राकृतिक आवास में रह रहे होते हैं। तो एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि ये जो जीव होते हैं ये जैव विविधता का निर्माण करने में मदद करते हैं, यानी कहीं ना कहीं हमारे आसपास जितने भी प्रकार के जीव जंतु दिखाई दे रहे हैं, ये जीव जंतु में जो विभिन्नताएं दिखाई दे रही हैं, इन विभिन्नताओं का एक कारण कहीं ना कहीं पक्षियों के द्वारा किया जाने वाला ये प्रवास है। दूसरा, ये जो पक्षी हैं ये खेतों में जो टिड्डे होते हैं, आपने देखा होगा टिड्डे जो होते हैं वो खेतों की फसलों पर हमला करते हैं और फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं। तो ये टिड्डों के हमलों से बचाने के लिए ये जो प्रवासी पक्षी हैं बहुत मददगार होते हैं, यानी इन टिड्डों के हमलों को रोकने में इन प्रवासी पक्षियों का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। फिर तीसरा, आप ये देखते हैं कि ये जो प्रवासी पक्षी हैं वो विभिन्न प्रकार के कीड़ों मकोड़ों को खाते हैं और कीड़ों मकोड़ों को खाने के कारण ये हमारी फसलों को या हमारे परितंत्र को हानिकारक कीड़ों से बचाते हैं। इन पक्षियों के जो अंडे होते हैं, यानी साइबेरियन पक्षियों के, या कहना चाहिए जो प्रवासी पक्षी हैं, इन पक्षियों के जो अंडे होते हैं ये अंडे नाइट्रोजन से भरपूर होते हैं और नाइट्रोजन से भरपूर होने के कारण ये जैविक उर्वरक के रूप में कार्य आते हैं। इन प्रवासी पक्षियों के भारत आने और जाने से हमारे परितंत्र और जिस परितंत्र के ये सदस्य हैं, दोनों ही परितंत्र को लाभ मिलता है या फायदा मिलता है। चलिए आइए अब एक विशेष प्रकार के प्रवासी पक्षी के बारे में हम और अधिक जानकारी लेते हैं।
हमारे आसपास कितने ही तरह के पेड़ पौधे हैं। जहाँ आप रहते हैं वहाँ आम का भी पेड़ है, जामुन का भी और नीम का भी, और शायद बड़े-बड़े परग, बरगद, पीपल और गुलमोहर के भी पौधे होंगे। इन सभी पौधों में से आप अपनी पसंद का कोई एक पौधा चयन कर लीजिए और इस पर एक क्रियाकलाप स्वयं करके देखिए। आप इन पौधों का चयन करने के पश्चात ये देखिए कि ये वो पौधा जो है किस किस प्रकार के प्राकृतिक आवास में मिलता है, इसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं। जैसे विशेषता मतलब ये जो पौधे हैं वो किस प्रकार के तापमान में जीवित रहते हैं, ये किस प्रकार की मिट्टी में उगते हैं, इन्हें कितने पानी की मात्रा की आवश्यकता होती है, साथ ही साथ इसमें किस तरह के फल बनते हैं और बीज, बीजों का जो फैलाव है यानी बीज का एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना वो कैसे होता है। साथ ही साथ यह भी देखिए कि ये जो पौधे हैं वो क्या अलग-अलग प्राकृतिक आवास में इसी तरह से रह पाते हैं जिस तरह से आपके आसपास दिखाई देते हैं। तो इस क्रियाकलाप को करने के बाद आप यह जान पाएंगे कि आसपास जितने भी प्रकार के पौधे पाए जा रहे हैं वो अलग-अलग प्राकृतिक आवास में भी पाए जाते हैं।
प्राकृतवास में विविधता, डाइवर्सिटी इन हैबिटेट। अब तक हमने कानी मछली के प्राकृतवास के बारे में चर्चा की है। आइए अन्य जीवों के प्राकृतवास के बारे में चर्चा करें। क्रियाकलाप दो। आपने अपने आसपास किसी ऐसे पेड़ को देखा होगा जो उस क्षेत्र में सामान्य रूप से पाए जाते हैं, जैसे तेंदू, महुआ, आम, जामुन, बबूल, नीम, अशोक आदि। ऐसे किसी एक पेड़ का चयन करें और उसके बारे में निम्न जानकारी एकत्र करें। इस प्रजाति के पेड़ों को आपने कहाँ-कहाँ देखा है? जंगल में, मैदान में, पहाड़ पर, नदी के किनारे, पानी से दूर या अन्य कहीं। जहाँ ये पेड़ उगते हैं और बड़े होते हैं, उस स्थान की विशेषताएँ लिखें, जैसे वहाँ के सामान्य तापमान, पानी, मिट्टी आदि के बारे में। इस पेड़ की आवश्यकताएँ भी लिखें, जैसे परागण कैसे होता है, फल कौन खाता है और बीज कैसे फैलते हैं आदि। क्या अब आप इस पेड़ के प्राकृतवास को स्पष्ट कर पाएँगे? आप इस पेड़ का चित्र बनाएँ। हमारे आसपास ऐसे कौन-कौन से जीव हैं जिन्हें हम दूसरे जीवों की तुलना में अधिक संख्या में देखते हैं? ऐसे कुछ पौधों और जंतुओं के उदाहरण लिखें। क्या आप जानते हैं हमारी आंतों में कई सूक्ष्म जीव रहते हैं जिनके कारण हमें भोजन पचाने में मदद मिलती है। इनमें से कुछ जीव ऐसे होते हैं जिनका प्राकृतवास हमारी आंतें हैं। यदि इन्हें यहाँ से हटा दिया जाए तो ये जीवित नहीं रहते। वह हमारे स्वास्थ्य पर भी इसका विपरीत प्रभाव होता है।
उह, आज मुझे बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है। क्या आपको लग रही है? ठंड लगने पर आप क्या करते हैं? ठंड लगने पर हम आग जलाते हैं और आग तापते हैं। वहीं स्वेटर, मोजे, कंटोपे और शॉल ओढ़ते हैं। गर्मी के दिनों में क्या करते हैं? गर्मी के दिनों में हम हल्के रंग के कपड़े पहनते हैं, ठंडे शरबत, लस्सी, छाछ, इन सबको पीते हैं और साथ ही साथ पंखा, कूलर और एसी की हवा में रहते हैं। आपको यदि बरसात में स्कूल जाना हो तो आप कैसे जाते हैं? बरसात में आप स्कूल छत्ता और बरसाती पहनकर जाते हैं। ये तो हुई आपकी और मेरी बात। सोचिए, हमारे आसपास कितने प्रकार के जीव जंतु हैं। क्या ये जीव जंतु भी बदलते हुए मौसम और परिस्थितियों के अनुसार अपने आप में बदलाव लाते होंगे? जी हाँ, बिल्कुल लाते हैं। हमारे आसपास जितने भी प्रकार के जीव पाए जा रहे हैं, ये सभी जीव अपने मौसम और परिस्थिति के अनुसार स्वयं को ढालते हैं। स्वयं को ढालना ही अनुकूलन कहलाता है। यानी बदलती हुई परिस्थितियों में जीवित बने रहने के लिए, भोजन की प्राप्ति और संतान की उत्पत्ति के लिए ये जीव स्वयं को परिस्थितियों के अनुसार ढालते हैं, यही अनुकूलन कहलाता है। यानी जीवों का अपनी परिस्थितियों के अनुसार स्वयं को ढालना ही अनुकूलन है। हमने अभी प्रवासी पक्षियों के बारे में बात की। प्रवासी पक्षी क्या करते हैं? वो किसी मूल प्राकृतिक आवास में रहते हैं। उस मूल प्राकृतिक आवास में जब परिस्थितियाँ विपरीत होने लगती हैं तो वे वहाँ से हजारों किलोमीटर उड़कर यात्रा कर दूसरे स्थान पर जाते हैं, जहाँ उनको अनुकूल परिस्थितियाँ मिलती हैं और उस अनुकूल परिस्थिति के रहते तक वो उस नई जगह पर रहते हैं। जब उनके मूल प्राकृतिक आवास में पुनः अनुकूल परिस्थितियाँ हो जाती हैं तो वे वापस अपने मूल आवास में आ जाते हैं। यानी ये जो प्रवासी पक्षी हैं वो प्रतिकूल से अनुकूल और अनुकूल से प्रतिकूल परिस्थितियों के कारण ही एक स्थान से दूसरे स्थान पर क्या करते हैं, आते और जाते हैं, यानी वो जीवित बने रहते हैं। आपने ऊंट तो देखा ही होगा। इस ऊंट को रेगिस्तान का जहाज क्यों कहते हैं? क्या आप जानते हैं ये रेगिस्तान का जहाज क्यों कहलाता है? ये इतनी गर्म रेत पर कैसे चल लेते हैं? और जिस जगह पर ये रहते हैं वहाँ पर बहुत अधिक सूखा है और हरियाली कम है, तो ऐसी जगह पर ये अपना जीवन कैसे व्यतीत कर लेते हैं? ऊंट, ये ऊंट जो हैं वो रेगिस्तान में रहने के लिए अनुकूलित होते हैं, यानी ये अपने शरीर को इस प्रकार से परिवर्तित कर लेते हैं या कुछ परिस्थितियों के अनुसार अपने आप में ऐसा परिवर्तन ला चुके हैं जिसके कारण ये वहाँ पर आसानी से जीवन यापन करते हैं। इनके पैर चौड़े और गद्देदार होते हैं और लंबे होते हैं। चौड़े गद्देदार पैरों की सहायता से ये रेत में आसानी से चल पाते हैं। इनके पैर जो है रेत में धंसते नहीं हैं। इनके पैर लंबे होते हैं और लंबे होने के कारण इनका जो पेट है वो रेत से नहीं टकराता है। इनकी आंखों पर आई लैशेस पाए जाते हैं। ये जो आई लैशेस हैं वो उनको सूर्य की तेज रोशनी से बचाते हैं और साथ ही जो उड़ती हुई रेत है वो उनकी आंखों में नहीं जा पाती। पीठ पर एक उभरी हुई संरचना आपको दिख रही है। ये उभरी हुई संरचना क्या है? तो ये उभरी हुई संरचना को हम कुबड़ या हम्प कहते हैं। ये कुबड़ या हम्प क्या है? ऊँट जहाँ रहता है वहाँ बहुत अधिक सूखा और हरियाली कम है। यह एक शाकाहारी जीव है, यानी अपने जीवन के लिए पेड़ पौधों पर निर्भर करता है। तो ये पानी और भोजन के रूप में जो हरे पत्तों को ये ग्रहण करते हैं, ये इनके कुबड़ में वसा के रूप में संचित होते हैं। और ऊँट को 10 से 12 दिनों तक जब भोजन नहीं मिल पाता है तो कुबड़ में संचित इसी वसा का उपयोग ये जीवित बने रहने के लिए करते हैं। यानी ये जो ऊँट है वो कहीं ना कहीं रेगिस्तान में रहने के लिए अपने आप में बदलाव लाते हैं, अपने आप को ढालते हैं, इसीलिए ये वहाँ पर जीवित बने हुए हैं। इसको देखिए, क्या इस तरह के भालू आपके आसपास पाए जाते हैं? नहीं। इस तरह के भालू फिर कहाँ पाए जाते हैं? ये भालू ध्रुवीय प्रदेशों में जहाँ बहुत अधिक कड़ाके की ठंड होती है वहाँ पाए जाते हैं। अब कड़ाके की ठंड पे ये जीवित कैसे रहते हैं? तो देखिए, इन भालुओं के शरीर पर सफेद रंग का फर पाया जा रहा है। ये जो फर है ये इन्हें वहाँ की ठंड से बचाने में मदद करते हैं। दूसरा, इनकी त्वचा के नीचे वसा की एक परत पाई जाती है जो उन्हें गर्माहट प्रदान करती है और इतने कड़ाके में भी ये जीवित रह पाते हैं। यानी ये कड़ाके के ठंड में रहने के लिए अनुकूलित होते हैं। अनुकूलन का एक और उदाहरण हमारे छत्तीसगढ़ राज्य की अंधी मछली यानी कानी मछली है। कुटुमसर की गुफाओं में पाई जाती है। कुटुमसर की गुफा में इतना अधिक अंधेरा होता है कि वहाँ बिना रोशनी के चलना भी मुश्किल है और ये जो गुफा है वो एक किलोमीटर से अधिक लंबाई पर फैली हुई है। तो ये जो मछली है वह उस जगह पर रहने के लिए अनुकूलित है। कैसे? तो ये जो मछली है चूंकि वहाँ पे बहुत अधिक अंधेरा है और अंधेरा होने के कारण ये जो मछली है वो देख नहीं पाती है और इसलिए इसे हम अंधी मछली कहते हैं। इन मछलियों का जो साइज़ है वो कैसा होता है? दो से चार सेंटीमीटर का होता है, यानी ये मछलियाँ बहुत छोटी होती हैं। साथ ही ये मछलियाँ उस गुफा में पाए जाने वाले मृत पौधे और जंतुओं को ही अपना भोजन बनाती हैं, यानी अपमार्जक की भूमिका निभाती हैं। इन सभी विशेषताओं या बदलाव के कारण ही यह कानी मछली जो है कुटुमसर की गुफा में रह पाती है, यानी कुटुमसर की गुफा उसका प्राकृतिक वास है।
इसी तरह की एक और मछली जिसका नाम है ये
मैक्सिकन टेट्रा मैक्सिकन टेट्रा.
खारे पानी के स्रोतों में पाई जाती है, यानी खारे पानी जहाँ मिलेगा वहाँ पर मछली पाई जाता। मछली के ऊपर बहुत सारे शोध यानी रिसर्च किए गए। इन रिसर्च से एक बात सामने आई कि इन समुद्र का जो खारा पानी है वह कहीं कम है और कहीं ज़्यादा है, यानी खारेपन की मात्रा के आधार पर इस मैक्सिकन ट्रेटा की जो आँखें हैं वो उस पर इसका प्रभाव पड़ता है। यानी देखिए कि अनुकूलन जो है वो जीव जो है अपनी परिस्थितियों के अनुसार कर लेते हैं, यानी बदलती हुई परिस्थितियों के अनुसार जब जीव अपने आप को ढाल लेते हैं तो इसे हम अनुकूलन कहते हैं। क्या आप किसी ऐसे जीव का नाम बता सकते हैं जो बहुत पहले हमारे पृथ्वी पर थे लेकिन आज वो हमारे पृथ्वी पर जीवित नहीं हैं? जी हाँ, बिल्कुल सही, डायनासोर। डायनासोर के अलावा आधा घोड़ा और आधा जेबरा के शरीर वाला एक जीव जिसका नाम क्युग्गा, ये भी एक विलुप्त प्राणी है जो कि बहुत सालों पहले पृथ्वी पर पाए जाते थे, पर अब इसके अवशेष मात्र हैं। वहीं यह विशालकाय हाथी जिसे वूली मैमथो कहा जाता है, यह विशालकाय हाथी भी अब हमारी पृथ्वी पर नहीं पाया जाता। तो ये तीनों जीवों के विलुप्त होने का कारण क्या है? ये तीनों जीव विलुप्त क्यों हो गए? ये तीनों जीव विलुप्त इसलिए हो गए क्योंकि ये अपने बदलते परिस्थिति और मौसम के अनुसार स्वयं में बदलाव नहीं ला पाए। यानी जो जीव बदलती हुई परिस्थिति और मौसम के अनुसार स्वयं में बदलाव लाते हैं वो उस परिस्थिति या उस प्राकृतिक आवास में रहने के लिए अनुकूलित हो जाते हैं और जीवित बने रहते हैं। ये जीव ऐसा नहीं कर पाए, इसीलिए ये विलुप्त हो गए। विलुप्त प्राणी को एक्सटिंक्ट स्पीसीज या एक्सटिंक्ट एनिमल कहा जाता है, जो आज हम केवल पिक्चरों में या हड्डी के अवशेष के रूप में ही देख पाते हैं। बच्चों, एक चीज बताइए, ये प्राकृतिक वास या जंगल जो हैं वो क्यों नष्ट हो रहे हैं? ये प्राकृतिक वास या जंगल इसलिए नष्ट हो रहे हैं क्योंकि हम मनुष्य अपनी सुविधा के लिए जंगलों को नष्ट कर रहे हैं, सड़कों को का निर्माण कर रहे हैं, उद्योग लगा रहे हैं, अपने अच्छे-अच्छे घर बना रहे हैं, यानी कहीं ना कहीं इन जीवों के प्राकृतिक आवास को हम नुकसान पहुंचा रहे हैं। साथ ही हम विभिन्न प्रकार के वस्तुओं का उपयोग करते हैं जिसके कारण विभिन्न प्रकार के जैसे जल, वायु, मृदा प्रदूषण हो रहा है और इस प्रदूषण के कारण भी ये जीव जो है वो प्रभावित हो रहे हैं।
और तीसरा कारण, मनुष्य जो है वो अपने फायदे के लिए इन जीवों का अवैध शिकार करते हैं, यानी उनकी त्वचा, मांस और सींग के लिए मनुष्य इनका शिकार कर रहे हैं, जिसके कारण ये जीव तेजी से क्या हो रहे हैं, कम होते चले जा रहे हैं। शेर का शिकार उसकी त्वचा के लिए किया जाता है, हाथी का शिकार उसके दांत के लिए किया जाता है और गेंडे का शिकार उसके सींग के लिए किया जाता है, क्योंकि ये सभी कहीं ना कहीं बहुत सारी वस्तुओं के निर्माण में उपयोग में आते हैं। हमारे भारत का राष्ट्रीय पशु कौन है?
Royal Bengal tiger.
ये और ये दूसरा जो आप दिखाई दे रहा है इंडियन एलिफेंट, ये दोनों जीवों के साथ क्या हो रहा है? ये जीवों की संख्या लगातार कम होती चली जा रही है। इन जीवों की संख्या क्यों कम होती चली जा रही है? कहीं ना कहीं इनका अवैध शिकार किया जा रहा है, इनके प्राकृतिक वास नष्ट किए जा रहे हैं, जंगल लगातार खत्म होते चले जा रहे हैं। इसी कारण इनकी संख्या भी क्या होती जा रही है, कम होती चली जा रही है। ऐसे जीव जिनकी संख्या लगातार कम होती चली जा रही है और जो विलुप्त होने के कगार पर हैं, ऐसे जीवों को इंडेंजर्ड स्पीसीज कहा जाता है। इंडेंजर्ड स्पीसीज को विलुप्त होने से बचाने के लिए क्या करना चाहिए? यानी ऐसे जीव जिनकी संख्या बहुत कम है, उनको विलुप्त होने से बचाने के लिए हम क्या कर सकते हैं? तो हमें इनके प्राकृतिक आवास को नष्ट नहीं करना चाहिए। हमें इनके प्राकृतिक आवास को बढ़ाने की, यानी अधिक से अधिक पेड़ लगाने की आवश्यकता है। आपने कुछ इस तरह के साइन बोर्ड्स अक्सर देखे होंगे जब आप जंगलों में या दूर किसी क्षेत्र में घूमने जाते हैं। इस तरह के साइन बोर्ड आपको क्या बताते हैं? ये साइन बोर्ड ये बताते हैं कि ठहरिए, आसपास जीव जंतुओं का प्राकृतिक वास है, आसपास जीव जंतु हैं, इन्हें परेशान नहीं करिए, इनका अवैध शिकार नहीं करिए। यानी कि जो भी जीव हैं वो अपने प्राकृतिक आवास में जो बदलाव आता है उस बदलाव के अनुसार स्वयं को ढालते हैं और उसके अनुसार अनुकूलित हो जाते हैं और वहाँ पर वो जीवित बने रहते हैं, और जो जीव ऐसा नहीं कर पाते हैं वो विलुप्त हो जाते हैं। अध्याय प्राकृतिक वास में हमने सीखा कि कोई भी जीव जिस आवास में या जिस जगह पे रहते हैं वह उसका प्राकृतिक वास है, और इस प्राकृतिक वास में उसकी जीवन की मूलभूत आवश्यकताएं यानी भोजन, सुरक्षा और संतान प्राप्ति आसानी से हो पाती है। कुछ जीव अपने पूरे जीवन काल में काल एक ही प्राकृतिक आवास में व्यतीत करते हैं, तो वहीं कुछ जीव एक जीवन काल में विभिन्न प्रकार के प्राकृतिक आवास में रहते हैं।
प्रवासी पक्षी प्रवासी पक्षी जो हैं वो अपने मूल आवास में विपरीत परिस्थितियों के निर्मित होने पर अनुकूल परिस्थितियों के लिए हजारों किलोमीटर दूर की यात्रा करते हैं और वहाँ कुछ समय व्यतीत करते हैं और वहाँ पर से वापस पुनः अपने प्राकृतिक आवास में आते हैं जब उनके प्राकृतिक आवास में प्रतिकूल परिस्थितियाँ अनुकूलित हो जाती हैं। हमने यह भी जाना कि किसी भी प्राकृतिक आवास में सूर्य ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। ऊर्जा के इस स्रोत से ऊर्जा ग्रहण कर पेड़ पौधे भोज्य पदार्थों का निर्माण करते हैं। यानी किसी भी प्राकृतिक आवास में उत्पादक केवल और केवल कौन होते हैं? पेड़ पौधे होते हैं। पेड़ पौधे के द्वारा बनाया गया भोजन विभिन्न जीवों के द्वारा उपभोग किया जाता है। तो उपभोग के आधार पर इन जीवों को प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक और चतुर्थ उपभोक्ता में बांटा गया है। और इन सब उत्पादक और उपभोक्ता की मृत्यु के पश्चात इनका शरीर जो है वो सड़ाया और गलाया जाता है, जो कार्य अपघटक करते हैं। तो उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक ये क्रमशः पोषक स्तर हैं। जब इनको हम क्रमशः एक क्रम में जमाते हैं तो एक श्रृंखला के समान संरचना बन जाती है, जिसे हम आहार श्रृंखला या खाद्य श्रृंखला कहते हैं। यानी जीवों को उनके पोषण के आधार पर जब क्रमशः जमाया जाता है तो एक कड़ी के समान संरचना बनती है और यह कड़ी जो है वो खाद्य श्रृंखला कहलाती है। बहुत सारी खाद्य श्रृंखलाएं आपस में जुड़कर जाल के समान संरचना बनाती हैं, जिसे हम खाद्य जाल कहते हैं। किसी भी प्राकृतिक आवास में दो घटक पाए जाते हैं, जैविक और अजैविक घटक। जैविक घटक और अजैविक घटक दोनों परस्पर संबंधित होते हैं और इन दोनों ही घटकों का उस प्राकृतिक आवास में रहने वाले जीवों पर प्रभाव पड़ता है। या इसको यूं कह सकते हैं कि उस जीव का जो जीवन है इन दोनों ही घटकों के द्वारा नियंत्रित किया जाता है। कुटुमसर की गुफा में पाई जाने वाली जो कानी मछली है वह अपमार्जक खाद्य श्रृंखला का उदाहरण है। वह वहां की गुफा में पाई जाने वाली परिस्थितियों के अनुसार स्वयं में बदलाव लाकर वहां रह रही है, यानी वो वहां की परिस्थितियों के अनुसार अनुकूलित हो चुकी है।